हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं अमेरिका में कोरोना के मरीजों पर कामयाब इलाज से चर्चा में आए Remdesivir injection के बारे में कुछ जानकारी लेकर आई हूँ। यह इंजेक्शन किसी सरकारी अस्पताल में अभी उपलब्ध नहीं है। गंभीर मरीजों के लिए डॉक्टर यह इंजेक्शन लिख रहे हैं, लेकिन बाजार में भी इसकी सप्लाई नहीं है। यह इंजेक्शन का एक वायल चार हज़ार रुपये का है और गंभीर मरीज को छः इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है, जो चौबीस हज़ार रुपये का होता है। हालांकि यह पैंतीस हज़ार रुपये तक में भी बिका है। इसकी सप्लाई मुंबई से होती है। सरकारी अस्पतालों में इस इंजेक्शन की सप्लाई नहीं है, इसलिए कोरोना से गंभीर रूप से संक्रमित मरीज इसे खरीद नहीं पा रहे हैं, जिनकी आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है। इस वजह से ज़्यादातर डॉक्टर इसे लिख भी नहीं रहे हैं। लेकिन गंभीर मरीजों से परिजनों को बताया जा रहा है कि यह कितना ज़रूरी है। अभी गंभीर संक्रमण के लिए यही एकमात्र इंजेक्शन है जिसे इलाज में कामयाब माना गया है। विशेषज्ञों के अनुसार Remdesivir एंटी वायरल दवा है और इसे इबोला के लिए बनाया गया था। कोरोना के गंभीर मरीज जो ऑक्सीजन पर हों या माइल्ड वेंटिलेटर पर हो, उसे दिया जा सकता है। यह दवा गंभीर मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में एंटीवायरल दवा Remdesivir को लेकर अब तक जो परिणाम सामने आए हैं, वह संकट के इस दौर से गुजर रहे दुनिया के लिए राहत की खबर है। कोविड 19 के इलाज के लिए लगातार चिकित्सीय परीक्षण जारी हैं, मगर इस बीच Remdesivir के क्लिनिकल ट्रायल के तीसरे फेज में सर, सकारात्मक परिणाम सामने आने के बाद दुनिया की निगाहें अब इस दवा पर टिक गई हैं। कोरोना वायरस के मरीजों में Remdesivir के इस्तेमाल से तेज़ी से रिकवरी देखने को मिल रही है और अमेरिका ने इस दवा के आपात इस्तेमाल की इजाज़त भी दे दी है। Remdesivir के क्लिनिकल ट्रायल के मुताबिक इस दवा ने रोगियों में, रोगियों के सुधार समय को पाँच दिन कम कर दिया है, यानी रिकवरी पाँच दिन कम में ही होने लगती है। अमेरिका में कोविड 19 के लिए इस दवा का ट्रायल गिलीड नाम की कंपनी कर रही है। माना जा रहा है कि अगर ट्रायल पूरी तरह से सफल हुआ तो इससे दुनिया को एक तरह से संजीवनी मिल जाएगी। दरअसल Remdesivir एक एंटीवायरल दवा है जिसे इबोला के इलाज के लिए बनाया गया था। इसे अमेरिकी फार्मा गिलियड साइंसेज द्वारा बनाया गया है। इसी साल फरवरी में US National Institute of Allergy and Infectious Disease ने घोषणा की कि वह कोविड 19 के खिलाफ जांच के लिए Remdesivir का ट्रायल कर रहा है और इसी दवा ने सार्स और मर्स जैसे वायरस के खिलाफ एनिमल टेस्टिंग में बेहतर परिणाम दिए थे।
एक ट्रायल में करीब 1000 कोरोना मरीजों को शामिल किया गया था। इन मरीजों को दो समूहों में बांटकर Remdesivir और प्लेसिबो दी गई। जब इन पर ट्रायल हुआ तो Remdesivir वाले कोविड 19 मरीज प्लेसिबो की तुलना में जल्दी से ठीक हो गए। उनकी रिकवरी इकतीस फीसदी तेजी से हुई। लेकिन 100 प्रतिशत के मुकाबले इकतीस फीसदी सुधार कुछ भी नहीं, मगर यह बहुत अहम है। इससे साबित होता है कि दवाएं इस वायरस को रोक सकती हैं। और प्रारंभिक परिणामों से पता चला कि Remdesivir दवा की पाँच दिन की खुराक के बाद कोविड 19 के मरीजों में से 50 प्रतिशत की हालत में सुधार हुआ और उनमें से आधे से अधिक को दो सप्ताह के भीतर छुट्टी दे दी गई। इस बीच अमेरिका के खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने कोरोना वायरस के मरीजों का उपचार के दौरान आपातकालीन स्थिति में Remdesivir दवा का उपयोग करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। और वहीं अनुसंधानकर्ताओं का कहना है कि Remdesivir को मूलतः इबोला के उपचार के लिए विकसित किया गया था और इसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि यह विषाणुओं को शरीर के भीतर अपने प्रतिरूप बनाने से रोक सके। कोविड 19 वैक्सीन बनाने को लेकर दुनिया भर के देशों में शोध चल रहा है। अगर अलग अलग देशों में अलग अलग दवाएं कोरोना मरीजों पर ट्रायल भी की जा रही हैं, लेकिन अब तक कोई भी देश ठोस नतीजे पर नहीं पहुंचा है। इसी बीच हेट्रो हेल्थ केयर लिमिटेड ने Remdesivir injection बनाया। इसका उपयोग सबसे पहले अमेरिका ने कोरोना मरीजों पर किए। इसके नतीजे बेहतर पाए गए। इस इंजेक्शन का उपयोग कोरोना मरीजों पर किया जाता है। जिन मरीजों को सांस लेने में ज़्यादा तकलीफ होती है, उन्हें यह इंजेक्शन दिया जाता है। दिल्ली और नोएडा में निजी अस्पतालों में इलाज कराने वाले मरीजों को यह इंजेक्शन दी गई है। इसके नतीजे बेहतर रहे हैं। और मरीजों पर किए गए तुलनात्मक अध्ययन में यह देखा गया कि जिन मरीजों को सिर्फ स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, उनकी तुलना में उन मरीजों में अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ है जिन्हें स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट के साथ Remdesivir की डोज लगातार पाँच दिन तक दी गई। इस दवा का कोर्स पाँच दिन का है। Remdesivir दवा सीधे वायरस पर हमला करती है। वायरस आमतौर पर तेजी से हमला करने की कोशिश करते हैं। Remdesivir चुपके से एडेनोसिन के बजाय वायरस के जीनोम में खुद को शामिल करता है, जो रेप्लिकेशन प्रोसेस में शॉर्ट सर्किट की तरह काम करता है। Remdesivir के परीक्षण में बेहतर परिणाम सामने आने के बाद अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने शनिवार को Remdesivir का कोरोना संक्रमितों के इलाज में इस्तेमाल किए जाने को मंजूरी दे दी है। फिलहाल इसका उपयोग गंभीर मरीजों के उपचार के लिए किया जाएगा। इनमें वो मरीज शामिल होंगे जिन्हें सांस लेने में ज़्यादा दिक्कत हो रही है।
यदि यह दवा कारगर होती है तो यह बड़ी कामयाबी होगी और भारत की आबादी को देखते हुए इसकी कीमत और उपलब्धता पर भी नज़र रखी जा रही है। तो फ्रेंड, इस तरह से Remdesivir injection की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके।